बिस्मिल्लाइ रुहमान रहीम दोस्तों मैं हाफिद अब्दुरेम जलगाओ महाराश्टर से आज हम जलगाओ से गुजरात और महाराश्टर की जो बॉर्डर है वहाँ पर एक हील स्टेशन है जिसको साबू तारा का जाता है और ये जगा बहुत फेमस है पूरे महाराश्ट से और उसके अलावां भी बहुत दूर दूर से यहां पर लोग घुमने के लिए उदुरत का बहतरिन करिश्मा बहतरिन मंजर हसीन मंजर यहां पर दिखाए देता है तो हम तो है जलगाओ से मुस्लिम कॉलोनी से आये हैं और यह जो आप वीडियो में देख रही है सब हमार अभाई उस्याश दानिज भाई है मौसिन भाई है और हम भाई है ऐसे ही अलबाज भाई है अवेस समीर भाई अब्दुरही माशन न हमें समीर भाई जाइब यह उर्फ राच यह हमारे जलाल जलानुक दीन और अब्दुल मुस्विर साफ यह उमर साथ तो माशाललह यहापर यहापर जो कुछ चीजी है उसकी वीडियो लेगे और पूरी वीडियो चैनल के ओपर अफलोड करेंगे इंशाललह आप उसको जुरूर देखे कर दो झाल याल बाल, वाल, झाल दोस्तों ये जल्गाओ से सापू तारा का सफर है जिसमें हम 15 से 17 लोग थे तकरीबान साथ में जल्गाओ मुस्लिम कालोनी से तो माशाला बो अच्छा सफर रहा इसकी रुदा सुनिये दोस्तों सापू तारा ये पहाडियों की वादियों में है पहाडियों के दामन में है उचाई के उपर है यहाँ पर थंड बहुत ज्यादा होती है हरियली यहाँ पर बहुत ज्यादा है बारिश बहुत ज्यादा है और बरसाथ का जो मुसम होता है उस वक्त में यहाँ का नजारा देखने के काबिल होता है माशालला और इतनी यहाँ पर धुवारी होती है कि करीब से जो आदमी खड़ा है वो आपको नजार आएगा दूर से आपको कोई नजार नहीं आएगा तो माशालला टाविरा गाड़ी हमारे अब्दुरह्मान जो दोस्ते उनकी यह टाविरा गाड़ी थी बहुत अच्छ करीब हम आ गए तो इस तरीके से वहाँ पर बिल्कुल इतनी ज्यादा सर्दी थी कि धुवारी हर तरफ नजार आ रही थी और गाड़ी की लाइट शुरू ही रखना था उसको बंद नहीं करना था क्योंकि कुछ नजर नहीं आ रहा था यह देखिया अब दामन में यहने न बिल्कुल नीचे इतनी सफेद धुवारी है कि अंदर की हर्याली बिल्कुल नजर नहीं आ रही है और यह काश में से तो आगे की गाड़ी भी नजर नहीं आ रही है ये सापुतरा पहुशे हैं वहाय का ये मनजर है ये निदी वहापर है जहापर लोग कश्टी के अंदर बैठते हैं और पानी का मज़ा लेते हैं माशल्लाव भूट अच्छा लगता हैं और जैसी वहाँ पर पहुशे तो सीधे हम लोग ने गाड़ी पारकिंग में लेकर गए और वहाँ पर सरदी बहुत ज्यादा थी यह वहाँ की पारकिंग है जहाँ पर गाड़ीों को खड़ा किया जाता है इतना रश इन दिनों में यहाँ पर बहुत ज्यादा रश होता है ग तरती आपको लगेगा कि मुझे चाय मिलने चाहिए तो माशालला हमें बहुत अच्छी चाय मिल गई बहुत अच्छी इन्होंने अधरक वाली चाय हमें पिलाए इनका भी शुक्रिया तो चाय के बगर आप यहां रहें नहीं सकते उसके बाद जो उपर का मनजर है ना वहां अपर हम लोग गये जो बिलकुल पहाड़ी के ओपर है यह हमारे साथ के जो बच्छे थे तो यह इस तरीके से आपर ऐसा बना जा हुआ है और यह जो पीछे आप दोवारी देख रहें यह बिलकुल पूरा पहाड़ी की नीचे की चीज़े उसके अंदर आप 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 देख रहें यह उपर ही है इन्हें आप जो दोवारी नजर आ रही है इसके नीचे पूरी हर्याली है और पहाड़ों के दामन में खाई है लेकिन आप को नजर ने आएंगी क्योंकि दोवारी इतनी ज्याद है वहाँ से भी नजर ने आपका राजू भाई कब से क्या पर आ देख सकते हैं तो दोस्तों गोड़े की सवारी तो सुन्यत भी है और बहुत अच्छी चीज़ देख दोस्तों यह पर इसके अलावा बच्चों के लिए बड़ों के लिए बाई की होती है इन्हें लोग इसके ओपर बैढ़ते हैं और वही पर एक चक्कर लगाते हैं घूम लिए फिरते हैं उस पर सेल्फी लेते हैं फोटो निकालते हैं कोई वेडियो निकालता है इस तरीके से भी लोग यहां पर इंजॉय करते हैं और यह उपर जो आप कुछ लोगों को देख रहे हैं जिन्होंने सूटर पेना हुआ है या फिर रेनकोट पेना हुआ बारिश तो आती है लेकिन अगर बारिश नौगे हो तो सर्दी बहुत ज़्यादा होती है रास्ते भी ऐसे हैं कि आपको आगे का बहुत ज़्यादा दूर का नजर ने आगा यह दो आप नीचे यह हर्यादी जो करीब में वह नजर आ रही है उसके बाद फिर नीचे पूरा धुआ ही धुआ नजर आ रहा है जैसे वह रहात इंदोरी साब ने कहाना है तो यह धुआ है कोई आस्मान थोड़ी है उसके बाद हम लोग घुमे और फिर नीचे वापस आ गई है नीचे की जगे जहाँ पर पारकिंग वगेर होती है और फिर हम लोग वहाँ से जल्दी निकल अगर कई आना जाना चाहे तो इनकी गाड़ी बुक कर सकते हैं इनका नंबर भी स्क्रीन पर मैंने छोडा हूँ इनको कॉल कर सकते हैं लंबे लंबे तूर बी अंदविल्ल यह ले जाते हैं आते हैं इदर से हम लोग रात में गए उधर से भी रात में और दिन बर वहाँ लेकिन उसके बाद भी बड़े सहतमन तंदुरुस्त थे हमारे दोस्त अब्दुरह्मान साथ और इतनी ठकान में भी उनके चहरे पर माशालला एक चुस्ती फूर्ती नजर आ रही है और उन्होंने पूरी गाड़ी चला है दोनों तरफ से बाकी बहुत सारे लोग सो रहे थे तो दोस्तो सफर में गाड़ी बहुत एहम होती है ड्रैवर बहुत एहम होता है उसके बाद हम स्थार होटल मालेगाओ में रुके आते वक्त बहुत ज़्यादा जोर से भूक लगी थी मालेगाओ की स्थार होटल बहुत ज़्यादा मशूर है बहुत पुरानी होटल है माश फिर यहाद फिर हम लोग मालेगाउ से निकले मालेगाउ सिटी में भी हम लोग तक्रीबान दो से धाई गंडे रुके असर की और मगरिब की नमाज हम लोगों ने वही पर पड़े और उस दरीमान गाड़ी जो पार्क करने के लिए जगा नहीं थी तो ट्राफिक पुलिस ने में एक हजार रुपे की फैन भी वहाँ पर दे दिया तो एक हमारा नुकसान हो गया मगर अलहम्दुलिल्ल्ला बहुत अच्छे से गया और बहुत अच्छे से हम लोग यहाँ पर जलगाउं वापस आगए रात में बारा वजे अल्ला तबारु को ताला से दुआ कि अल्ला